नमस्कार, मेरा नाम है दिनेश और आप देखरें सीकर संदेश 2023 के विधान सबा चुनाव आने वाले हैं और पूरे देश की नजरें राजस्थान पर राजस्थान का सीकर जिला बहुत ही महत्व पूर्ण और यहां की आठो विधान सबाय कॉंग्रेस सरकार के पास थी 2018 से 2023 तक लेकिन आने वाले समय में ये किस तरीके से करवड बदलेगी क्या माहौल बनेगा ये तो हमें देखना है लेकिन अभी से मौसम बनने लगा है जहां एक और बहुत सारे नए दावेदार भी आ रहे हैं वहीं पर कुछ पूराने लोग भी वापस एक बार फिर से विधायक की दोड में शामिल होने की कोशिश कर रहे हैं इस वक्त हमारे साथ हैं डॉक्टर बियल रनवा सीकर के प्र राजनीती में आप आएंअभी तक आप लोगों की चिकित्सा के माधंय इम से सेवा करी ऑप राजनीति के माधंय से से वा करना का शाए किनी सीकर संदेश करना चाहूंगा से का आज मेरा इंट्रिव्यू करने का सुचा आपने कहा कि मेरा जो है भाजपा में सदे सिता घहन होई और उसके बाद में मैं सीकर आया सीकर की सीमा पर मेरा जो भी स्वागत सम्मान हुआ तो इसमें आपने एक सब्द बोला काफिला मैं सिर्फ चार गाड़ियों के साथ जरूर आया था जेपूर से मेरे मिलने वाले लोग मेरे साथ थे जैसे ही मैं सरगोड शीमा पर पहुंचा तो मैं बड़ा चमबित रह गया कि दो दो एक्स विदायक मान्य जावरशिंग जी खर्रा मान्य गोर्दन जी वर्मा उनके साथ प्रधान प्रतिनिदी मूल जी रणवा और भी काफी गण्माने लोग वहां श्रीमादूबुर के प्रधान काफी भाजपा के प्रेद पदा दिकारी और हजारूं की संख्या में हमारे बीजेपी के कारिकरता मौजूद थे मुझे बहुत ऐसा अचंबित मैसूस हुआ या इतना आश्च्री हुआ कि यह क्या हो गया है मैं कहां से कहां आ गया हूं किस स्वर्ग में हूं लोग जब वहां नरेंद्र भाई मोदी के भारती जन्तापार्टी जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे तो मुझे बहुत ही स जुड़े और जहां तक मुझे द्यान है 500-600 की बीच में गाडियां थी हर जगे हर कॉइंट पे लोगों ने हमें रोका स्वागत किया सीकर सहर में भी हमारे लोगों ने पर्मिशन ले रखी थी कि हम चोटी रेली करेंगे डाग साथ लेकिन वह रेली नहीं रिला हो गया उ लगवग 500-600 जहां तक पुलिस वाले और लोग बता रहें मुझे आइडिया नहीं है पूरा लेकिन 500-600 गाडियां थी कि सहर कईजगे जाम विवाज इसके लिए मैं जिन जनता कि जिन लोगों को कुछ सेकस्ट हुआ उसके लिए किसमापरार्ती हुए ये मैंने नहीं करवाया हमारे कारीकरताओं का उत्सा था जिन्होंने इतना बड़ा कारीकरम मैं तो सोच भी नहीं सब् Ст handed कि मेरे लिए हो सकता है वब इस सम्मान को कभी नहीं भूलूंगा मेरे कारे करता हूंगा हमेसा सम्मान करूंगा और कारे करता है नहीं बाजबा के बड़े बड़े पदा दिकारी जिनके बराबरी में जाने में हो सकता है मेरे को समय लगे वो लोग मेरे साथ खड़े थे मैं अपने आप में अपने आपको बहुत बड़ा सम्मानित मेसूस करता हूँ और हो सकता आपका ये सवाल आए आगे किया आप B.J.P में कैसे आए तो जो चीज में सोच के आए ता वही हुआ B.J.P में हर सदश्य का सम्मान होता है मेरा B.A.J. सदश्य का सम्मान हुआ का इसके लिए में और संब्सक्राइब का था किया उनका वामायी आपने क्यों छुनी राजनिती में आप कई सारे options होते हैं भारती जनता पार्टी के किन चीजों से प्रभावित हैं क्या आपको भारती जनता पार्टी में ऐसा लगा कि यह ही पार्टी जोईंगर準 पहले से ही थोड़ी जितो विचारधारा इस तरह की रखता था लेकिन मेरी विचारधारा में बहुत बड़ा परिवर्तन स्नेस ने आया और उस परिवर्तन के कारण उस परिवर्तन का कारण माननी ये प्रदान मंत्री नरेंदर भाई मोदी हैं और उनकी और हमारी इस्ट्री आलाइं मैं उनके बराबरी में कहीं नहीं टिकता हूँ लेकिन इस्ट्री एक जैसी है एक देश ने उनको भी वीजा देने के लिए मना किया और डाक्टर बियल रण मेरे पास दस साल का उसी देश का वीजा है तो यह जो सम्मान और यह गोरों में नरेंदर भाई मोदी ने देश को ले जाकर एक खड़ा करने की जो इस्तिती पैदाई है जो देश हमारे को वीजा नहीं देते थे वो देश उस देश के प्रतिनिदी उस देश के सिर्ष नेत हमारे नरेंदर भाई मोदी को बोस कहते हैं हमारे देश का सम्मान करते हैं हमारे नागरिकों का सम्मान करते हैं और समय समय पे जब भी हम उनको इन्वाइट करते हैं वो हमारे यह आ करके हमारा आतित्य स्विकार करते हैं हमारा देश सिर्मोर होता जा रहा है 2014 से लेकर के ये 2023 तक की जो जर्णी हम देखें इस जर्णी में भारत को जिन हुचाईउं पे नरेंदर भाई मोधी ने पहुंचाया मैं नहीं समझता कि आज तक कोई ऐसा पहुंचा सकता था मैं ये नहीं कहता है कि पिछे के लोगों ने कुछ नहीं किया कि सब लोग अपनी इसाप से सब कुछ करते हैं लेकिन जो नरेंदर भाई मोधी ने किया मैं नहीं समझता एसा कोई कि आगे पहाएगा मैं आशा करता हूं इनसे वह अच्छा काई Walmart कोई भी प्रदान प्रसंद करने वाले विक्ति के लिए हो सकता है तो आप समझे कि उस पार्टी में आने पर एक कार्यकरता का क्या समान हो सकता है अगर ये कार्य करता का इतना बड़ा सम्मान होता है तो आप समझे वो पार्टी बिल्कुल सो परसेंट जोइन करने लाइक है और ऐसी पार्टी को जोइन करके मैं भावती फक्र अपने आपको गोर्वानित महसूस कर रहा हूं आने वाले समय में इलेक्शन है और इस वक्त सारी जो पूरे राजस्थान की जनता है वो उन लोगों की तरफ देखती है जो आने वाले समय में विधायक बनकर विधान सबा में जाकर उनके लिए बहतर कारिये कर सकें आप इस बारे में क्या सोचते हैं क्या आप विधान सबा 2023 के चुनाओं का कुछ प्लान कर रहे हैं देखो दिनेश जी मेरा कोई चुनाओ उद्देश से मेरा उद्देश से है सेवा करना सेवा का जो भी जरिया पार्टी मुझे देगी जिस भी रूप में पार्टी मुझे मुझे जिम्मेदारी मुझे जहां भी दी जाएगी जिस रूप में भी दी जाएगी उसको मैं बखुबी निगवाने की पूरी चेस्टा करूँगा कर दो के लिए आपने कुछ स्पैसिक कि नहीं सोचा है या यह होता भी नहीं जहां तक मैं पार्टी के कल्चर को समझा है मैं पार्टी के पर मां पार्टी सदश्य से 4-6 दिन पहले ही बना लेकिन मैं पार्टी की कल्चर का अध्येन करना मैंने बहुत लंबे समय पहले सुरू कर दिया था और उस 못र में मैं ने देखा है इति हर काड़ी करता की हर फूर्जावान वेक्ति की हर शिख्षित वेक्ति की हर योगिक कि कि का सम्मान भी होता है उचित पदारपन मिलती है तो ऐसा समझना कि मैं को चुनाव लड़ूगा यह मेरा काम पार्टी का है पार्टी जो भी तैय करेगी जहां भी मेरे को जिम्मेदारी देगी उसको मैं भी निभाऊंगा मैं पार्टी के जो सोच है उसके खरां उतरने की हर जगे कोशिश करूँगा अभी तक आप सिर्फ डोक्टर थे लेकिन अब आप पॉलिटीशन भी हो गए हैं और राजनेता होने के साथ-साथ आपकी शहर के बढ़ती आपके जिम्मेदारियां और बढ़ गई हैं मैं आप से जानना चाहता हूं कि वर्थमान में सीकर शहर और आसपास का जो छेत्र है वहां पर कॉंग्रेस सरकार के विधायक हैं आप पिछले साड़े चार पॉने पांच साल का कॉंग्रेस सरकार का जो कारेकाल है उसे कैसे देखते हैं मैं जहां तक समझता हूं और यह पांच साल का पहले का कल्चर मैंने देखा है जो कॉंग्रेस सरकार का कि यहां वन मैन आर्मी है एक आदमी ही सब कुछ है उसी ने अपने सारे डिपार्टमेंट अपने पास रख रखे हैं उसी की सह के विना एक फाइल आगे नहीं किसकती है एक छोटे से छोटा काम नहीं होता है तो इस तरह का जो सरकार है मनी समझता कि परजातांत्रिक सरकार है हालां कि परजातंतर चुनता है भारत में और परजातंतर के चुनेवे नुमाजंदे ही अपना मुख्या चुनते हैं लेकिन इस तरह की मुख्या की मैं मुखाल्पित इसलिए करना चाहता हूं कि जो मुख तो सोच सकते हैं आप किस तरह का विकास सीकर में क्या पूरे राजस्तान में हो सकता है सिर्फ इस सरकार का एक ही ध्यमातर प्रचार करो गरीबी फेलाओ रिणी प्रदेश तै करो जैसा कि आप राजस्तान पत्रीका का आज मुख परस्ट उठा के देख लिजिए उसमें विडिया में जो विग्यापन सरकार के मादें से सरकारी पैसे का दुरूपयोग करके और एक पार्टी विशेश के लिए दिये जा रहे हैं वो किस गर्त में ले जाकर कि इस राजस्तान को खड़ा करेंगे अब अगर आपको आगे किसी भी तरह की जिम्मेदारियां मिलती ह हैं और राजस्तान में आपने देखा कई तारिके की समस्यें पिछले पांच साल में लोगों ने महसूस की है चाहे युवा बेरोजगार हों जिनके परिक्षाओं के पेपर लीग हो जाते हैं उन पर फैसले नहीं आते बहुत सारे अलग-अलग करमचारी वर्ग हैं जिनों उन्हें सरकार का घहराव किया है उनकी कई मांगे हैं जो अभी तक नहीं मानी गई हैं इसके अलावा डॉक्टर्स ने पिछले दिनों आर्टी एच को लेकर बड़ा अंदोलन किया और उसके बाद में सरकार जिस तरीके से बैक फूट पे गई यह सब चीजों के बाद अगर आपको मौका मिलता है तो आप इस विवस्था में या सुविधाओं में चीजों में किस तरीके का परिवर्तन आप करना चाहेंगे आपका टेग लाइन भी यही है परिवर्तन का समर्थन तो किस तरीके का परिवर्तन आप सोचते हैं देखो जी वैसे तो आपका जो क्यूस्चन है वो एक विशेश दिसा में है मैं उस दिसा में नहीं जाके आपको यह कहना चाहूंगा कि जिसको भी मुखा मिले जिसको भी मुखा मिले जो भी हमारी सरकार बीजेपी की जैसे मान के चल रहे हमकी 100% आएगी वो आए और उसमें जिसको भी सहबागिता मिले उसका उद्दे से यह रहना चाहिए कि जो मूल मोटो है स्वच्ता, शिक्षा, सम्रद्धी, यह जो बेरोजगारी यह नहीं रहे और हमारा महिला ससकती करनों यह पांच से बहुत बड़े मुद्दे हैं जिनको वर्षू से हम बोलते आ रहे हैं लेकिन इनका समाधान बहुत अच्छी तरह होनी पाया हाला कि मौदी सरकार ने पूरी कोशिश की है कि इन मुद्दूं पे काम हो और काम हो भी रहा है केंदर की तरफ से लेकिन इसमें केंदर के साथ साथ राज्य भी एक इस्सा होता है अगर दोनों कडिया जुडेंगी त सारी बातें करने के लिए जैन से पहले मैं चाहूंगा आखरी सवाल के रूप में कि फिलाल जो प्रसासन है वो लोगों से वोट की अपील कर रहा है कि आने वाले समय में अपना वोट कास्ट जरूर करें ताकि सरकार और सरकार के नुमाइंदे चुनने में हर एक विक्ति की भागीदारी सुनिश्चित की जा सके तो मैं चाहूंगा कि आप भी लोगों से अपील करें कि आने वाले चुनाओं में अपनी भागीदारी बढ़ चट कर वो दें ताकि भविश्य में ज्यादा बहतर पॉलिटीशन्स समाज के लिए काम कर सके देखो इस समन्द में हमने क भागीदारी पे बैठ करके भोजन किया उसमें ज्यादातर वो लोग थे हमारे साथ खाना काने वाले जो हमारे नालियां साफ करते हैं हमारे गटर साफ करते हैं हमारे सभाई मजदूर हैं जिनको लोग निम दर्जे का समझते हैं मैं तो नहीं समझता मैं तो यह समझता हू आयुजीत इसलिए कर रहे हैं कि हर आदमी यह समझे कि हम सब बराबर है रादमी की पावर बराबर है कोई अपने पावर को कम नहीं आखे क्योंकि जिस दिन वोट पड़ता है कुछ दिन और सांसदका वोट भी एक ही गिना जाता है और और हमारे यहां काम करने वाला सफाई मजदूर का वोट भी एक गिना जाता है मेरे घर में खाना बनाने वाली का भी एक ही वोट गिना जाता है इसलिए सबसे बड़ी जो परजातंतर की ताकत है उसमें आपको यह मैसुश करना है कि मेरे को सह बागीता निम्हानी है इस सरकार तो गहर में कोई भी वोट दिये लिना वंचित ना रहे जिसका भी वोटर लिस्ट में नाम है वो जाके वोट करे वृत करे ग्षान को आदमी को वोट करे कौन उचित उमिद्वार है कौन शिक्षित धूर जो राजस्तां राज्ये सको हमारे गयर है कौन ले аты सकता है कि है किस यांति इस दर्म का है कि साधार के कभी इस आधार कि एक इसके किस मत क्या है किम्हें क्या कौन सोचता है कि में दिमाग है कि वो विकास की गंगा बहा सकता है विकास की गंगा बहाने कारती यह है कि उसको कम सिकम यह तो आइडिया होना चीए कि मेरे को काम किस तरह करना है लोग केते विकास कर देंगे लेकिन जिस आदमी को यह पता नहीं मैं पहले भी बोल चु खुश्यादा सिख्षित नहीं है उसको शिक्षा मंत्री बना दिए जाएगा तो च्या करएगा जिस आदमी को इनजिनिरिंग का आइडिया ही नहीं है उसको पी डल ड् dress हम करते हैं इसलिए हम जब वोट करें यह जरूर ध्यान रखें कि इस तरह का आदमी चुनके विदान सभा में जाए जो आपकी बात को रख भी सके आपकी बात को समझ भी सके आपकी बात को को execute नहीं करा सकता बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर ब्यल रणवा सर पुनाय निवेदन या सब लोग वोट करें अच्छे उमिद्वार को वोट करें किसी के जहासे में आकर के वोट ना करें बहुत बहुत धन्यवाद अमने वाले चुनाओं के मद्दे नजर आप क्या स क्यों सोचते हैं कि यहां का विधायक कैसा होना चाहिए उसके शिक्षा के बारे में उसके विभार के बारे में या उसके अनुभव के बारे में आपके जो विचार हूं वो आप कमेंट के मादम से जरूर साजा करें ताकि हमें भी एक ब्रॉडर आइडिया मिल सके कि जनता किस तरीके का विधायक चाहती है या क्या गुण है जो अपने विधायक में देखना चाहती है सीकर संदेश के साथ बने रहने के लिए बहुत-बहुत धनेव झाल